हाँ हाँ मुझे पता है कि आप इलेवेंथ स्टैंडर्ड के स्टूडेंट्स मेरा बहुत दिनों से बेसब्री से इंतजार कर रहे थे, लेकिन जैसे कि आप जानते हैं दोस्तों यार बारहवीं के लिए कंटिन्यूअस हम लोग यहाँ पे लाइव रिवीजन करा रहे थे एंड बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें दे रहे थे, इसीलिए बहुत ज़्यादा बिजी होने के कारण आप लोगों के लिए हम बहुत ज़्यादा चीज़ें लेके नहीं आ रहे थे। लेकिन कोई बात नहीं, लेकिन कोई बात नहीं, जैसा मैं हमेशा बोलता हूँ कि आप लोग के लिए भी बहुत सारी चीज़ें हमने प्लान की है, प्लान कर रहे हैं और प्लान करना भी चाहते हैं, और उसी चीज़ को डिस्कस करने के लिए ये वीडियो मैं आप लोग के लिए बना रहा हूँ। तो प्लीज़ एक रिक्वेस्ट ये है कि अगर आप एक ग्यारहवीं के स्टूडेंट हो, चाहे आप साइंस स्ट्रीम में हो चाहे आप कॉमर्स स्ट्रीम में हो, आप दोनों के लिए ये कॉमन वीडियो है जिसमें हम कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स के बारे में बात करेंगे कि क्या-क्या चीज़ें हम आपके लिए सोच रहे हैं और आपसे हमें क्या चाहिए, और साथ ही में कुछ इंपॉर्टेंट प्लानिंग जो हम आने वाले दिनों में आपके लिए करने वाले हैं ताकि आप लोग को पता चल सके और आप लोग की पढ़ाई और ज़्यादा स्मूथ तरीके से हो सके और आपके लिए फ्यूचर में कैसा प्लान करना है ये आप लोग हमें बताओगे, उसके लिए फीडबैक हमें चाहिए। तो वो सभी चीज़ इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे। तो आप लोग को बस एक काम करना है, इस वीडियो को पूरा देख लेना है। अगर आपको ज़्यादा फास्ट देखना है तो आप स्पीड बढ़ा सकते हो, 1.25 की स्पीड, 1.5 की स्पीड से आप देखो, लेकिन ये वीडियो देखो जरूर, पूरा एंड तक देखना। और एक रिक्वेस्ट अभी से ही बोलता हूँ कि यार आपने जितने भी ग्यारहवीं के फ्रेंड्स है ना, चाहे वो साइंस में हो चाहे कॉमर्स हो, सभी के साथ शेयर कर देना, क्योंकि आपको पता होगा कि ये चैनल हमारे लिए न्यू है। JR Tutorials पे हमें हर चीज़ हमने पढ़ा रखा है, ग्यारहवीं और बारहवीं के लिए भी बहुत सारी चीज़ें प्रेजेंट है, लेकिन JR College को हमने सेपरेट इसलिए किया क्योंकि यहाँ पे हम इंडिविजुअल तौर पे काम करना चाहते हैं और स्पेशली सिर्फ और सिर्फ ग्यारहवीं और बारहवीं फोकस करना चाहते हैं। तो अभी आप ग्यारहवीं में हो, मुझे पता है आपका आखिरी टाइम चल रहा है ग्यारहवीं में, और लगभग एक डेढ़ महीने के अंदर आप ट्वेल्थ में पास आउट होके चले जाओगे। तो ट्वेल्थ के लिए तो आपको कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं, क्योंकि ट्वेल्थ का तो एंटायर सिलेबस हमने पढ़ा रखा है, हर चीज आपके लिए यहाँ पे इस चैनल पे मिल जाएगी। तो जो आप ग्यारहवीं में पढ़ाई की है आपको बारहवीं में मिल जाएगा। यहाँ पे एक चीज जो हमेशा लैक करती है जो कि हमारी केमिस्ट्री, तो केमिस्ट्री भी इस साल से हम अपडेट करेंगे और आप लोग के लिए प्रोवाइड करेंगे, यानी जब आप बारहवीं में जाओगे तब। लेकिन इलेवेंथ में अभी फिलहाल क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है वो सब चीज आपको जानना बहुत जरूरी है। तो चलिए शुरुआत करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहली बात हम आपको एक चीज पूछना चाहते हैं जो मैं आपसे जानना चाहता हूं कि आप लोगों का जो फाइनल एग्जाम है, यानी कि जो इलेवेंथ स्टैंडर्ड का जो फाइनल एग्जाम होता है वो कब से है? क्या आपको अपने डेट्स मिल गए हैं, क्या आपके टाइम टेबल आपको मिल गए हैं? अगर यस मिल गए हैं तो प्लीज आप लोग मुझे कमेंट करके बताओ, क्योंकि अगर आप कमेंट करोगे अपने एग्जाम डेट्स को, मान लो बहुत सारे बच्चे हैं, जैसे मेरे बिल्डिंग में एक बच्चा रहता है जो इलेवेंथ स्टैंडर्ड कॉमर्स में है, तो उसने मुझे बताया कि सर हमारा जो एग्जाम है, भैया बोलता है मुझे, भैया मेरा एग्जाम जो है वो ट्वेंटी मार्च से शुरू हो रहा है, ठीक है, 25 मार्च से शुरू हो रहा है, मतलब आफ्टर द बोर्ड एग्जाम, जिन लोग का दसवीं का बोर्ड एग्जाम होगा, दसवीं का बोर्ड एग्जाम खत्म हो जाएगा तो ग्यारहवीं का एग्जाम्स वो कॉलेज वाले शुरू कर देंगे, ठीक है, ऐसा उनका कहना था। तो मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि आपके स्कूल्स में, आपके कॉलेजेस में कब से फाइनल एग्जाम शुरू हो रहा है, और अगर शुरू हो रहा है तो आपको एक चीज पता होगा कि आपके फाइनल एग्जाम्स के लिए क्या-क्या चैप्टर्स आने वाले हैं, तो वो भी मुझे कॉमेंट करके बताना। तो मान लो कि आप जो भी स्ट्रीम में हो, मान लो आप साइंस स्ट्रीम में है तो आपके पास फिजिक्स सब्जेक्ट होगा, केमिस्ट्री होगा, ठीक है, मैथ्स होगा, बायोलॉजी होगा। ये चार मेन सब्जेक्ट्स होते हैं। तो आप लोग मुझे बताओगे कि फिजिक्स में कौन कौन सा चैप्टर्स आने वाले हैं आपके फाइनल एग्जाम में, सिलेबस क्या है। तो मान लो कि आपको पता, बताना है कि sir chapter number twelve, thirteen, fourteen, fifteen आने वाला है, या फिर केमिस्ट्री में आने वाला है थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन। तो इस प्रकार से ये फॉर्मेट में मुझे कॉमेंट करना, जो भी है मैथ्स में मान लो, ठीक है ना, मैथ्स में जो भी है, मैथ्स वन मैथ्स टू दो, दो होता है, तो पहले वाले में फोर फाइव सिक्स आ रहा है, दूसरे वाले में मान लो सेवन एट नाइन आ रहा है, जो भी है सिक्स सेवन एट आ रहा है, मुझे कॉमेंट करना। उसी प्रकार बारहवीं का, इसका बायोलॉजी का, तो जो भी चैप्टर है मुझे कमेंट करना। ये हो गया साइंस के लिए। सेम कॉमर्स वाले भी यही काम करेंगे। कॉमर्स वाले के लिए ओसीएम हो गया, एसपी हो गया, बीके हो गया, या फिर इकोनॉमिक्स हो गया, ये सभी अपने अपने चैप्टर्स मुझे एक सिस्टमैटिक पैटर्न में कमेंट करेंगे। मैं चाहता हूं ज्यादा से ज्यादा कमेंट आए। अगर जो कमेंट्स आप लोग करोगे तो उससे मुझे ही पता चलेगा कि आप लोग के जो पेपर्स है वो कब से है और कौन कौन से चैप्टर्स आने वाले हैं। तो हम वो देखेंगे कि कौन कौन से चैप्टर्स रह गए। मान लो कि ये चैप्टर्स हमने पढ़ा दिया है तो अच्छी बात है, वो तो आप पढ़ लोगे, लेकिन जो चैप्टर्स रह गए जो हमने नहीं पढ़ाया वो हम लोग पढ़ाएंगे और आप लोग को रिवाइज भी कराने की कोशिश करेंगे। तो ये सबसे पहला काम हम करने वाले हैं। दूसरा इंपॉर्टेंट चीज, जैसे कि आप जानते हैं कि हमारे इसी चैनल JR College के ऊपर हमने कई सारे वीडियोस प्रोवाइड कर दिए हैं आप लोग को। चाहे हम साइंस स्ट्रीम की बात करें तो फिजिक्स की बात करें, केमिस्ट्री की बात करें, मैथ्स की, बायोलॉजी, ये चारों सब्जेक्ट्स हम पढ़ा रहे हैं। किसके लिए? इलेवेंथ स्टैंडर्ड साइंस स्ट्रीम के लिए बात किए तो हमने फिजिक्स के भी कई सारे चैप्टर पढ़ाए, केमिस्ट्री के भी कई सारे चैप्टर मैंने खुद पढ़ाया, मैथ्स में भी मैंने खुद पढ़ाया, हमारे नौशाद सर भी है फिजिक्स के लिए, संजीव सर है, और बायोलॉजी के लिए अभिषेक सर, और मैंने भी बहुत सारे चैप्टर्स पढ़ाए। तो आपके लिए साइंस डिपार्टमेंट के लिए तो कई सारे चैप्टर्स प्रेजेंट है। और वही अगर मैं कॉमर्स की बात करूं बच्चा, तो कॉमर्स के लिए अगर आप देखोगे तो एसपी और ओसीएम ये सभी के पूरे पूरे चैप्टर्स ऑलरेडी अवेलेबल है हमारे JR Tutorials चैनल पे। पूरा सिलेबस कंप्लीटेड है JR Tutorials चैनल में, तो वहां से कॉमर्स वाले जाके पढ़ाई कर सकते हो ग्यारहवीं की, पूरा सिलेबस कंप्लीटेड है। वही अगर मैं बात करूं इकोनॉमिक्स की, इकोनॉमिक्स का भी पूरा सिलेबस JR Tutorials पे आपको मिल जाएगा। और यहां पे इस साल आपको इलेवेंथ बीके हमने बहुत अच्छी से प्रोवाइड किया और इलेवेंथ इको भी दोबारा से JR College पे ही इसी चैनल पे प्रोवाइड किया। तो आपको ना, अगर आपको कोई भी चैप्टर पढ़ना है, जैसे मान लो कि आपको चैप्टर नंबर फाइव पढ़ना है, चैप्टर नंबर सिक्स पढ़ना है, तो आप एक काम करो, लिखो खाली यूट्यूब पे जाके इलेवेंथ स्टैंडर्ड चैप्टर नंबर सिक्स, जो भी उसका नाम होगा, बाय JR Tutorials या फिर JR College. तो अगर आप JR College टाइप करोगे तो हमने JR College चैनल पे जो भी वीडियोस बनाए हुए हैं वो आपको मिल जाएगा, या फिर JR Tutorials आप टाइप करोगे तो JR Tutorials पे भी जो वीडियो हमने पिछले साल मेहनत करके पूरा बनाया था वहां पे भी वीडियो प्रेजेंट है, तो वो भी आपको मिल जाएगा। मतलब वो घूम फिर के तो हमारे ही वीडियोस है ना, तो मैं यही चाहूंगा कि आप हमारे वीडियोस देख के कंसेप्ट क्लियर कर सको। जितना योगदान मैं कर सकता था उतना मैंने किया है और आगे भी प्लान कर रहा हूं आपके लिए। तो बहुत सारे पूरा पूरा मोस्टली, मैं ऐसा नहीं बोलूंगा कि हंड्रेड परसेंट मैंने कंप्लीट करा है, लेकिन जितना भी है मोस्टली सिलेबस हमने कंप्लीट करा है, उसके लेक्चर बाय लेक्चर वीडियोस हमने ऑलरेडी बना के अपलोड किया हुआ इसी चैनल JR College पे भी और पुराने वीडियो JR Tutorials पे भी प्रेजेंट है। ठीक है, तो आप सर्च कर सकते हो। तो आपको सबसे पहले वीडियो को सर्च करना है, उसको देखना है और अपने कंसेप्ट को क्लियर करना है। लेकिन जैसा मैं बोलता हूं कि सब कंसेप्ट क्लियर करने के बाद उसको आप लर्न नहीं करोगे, उसको प्रैक्टिस नहीं करोगे तो काम नहीं चलेगा। तो अच्छी तरीके से लर्न करना और कंसेप्ट क्लियर करके उसको फिर स्टडी करना और उसको प्रैक्टिस करना। अब मैं आपसे क्या एक्सपेक्ट कर रहा हूं, जैसे कि मैं जानता हूं मैं जानता हूं कि आप लोग के लिए बहुत सारे चैप्टर्स पेंडिंग हैं, खासकर बच्चे कमेंट कर रहे हैं इलेवेंथ केमिस्ट्री के लिए, मुझे पता है वो चीज, मैं देख रहा हूं कमेंट, लेकिन मैं थोड़ा सा लैग इसलिए किया क्योंकि जैसे मैंने बोला कि हमारा कंसंट्रेशन बारहवीं पे था। अब बारहवीं के बोर्ड एग्जाम चालू हो गए तो उनको तो लाइव मिलता रहेगा, लेकिन अब आपके लिए भी चीजें हम प्रोवाइड करना स्टार्ट कर देंगे JR College चैनल पे इलेवंथ केमिस्ट्री एंड इलेवंथ बाकी की चीजें जो आपको मिलना स्टार्ट हो जाएगी। और जैसे आप ट्वेल्थ में जाओगे आपके लिए तो पूरा प्लानिंग कर रखा है हमने, ठीक है। लेकिन उसके लिए जैसा कि मैंने बोला कि आप लोग फटाफट कॉमेंट कर देना चैप्टर्स कौन कौन से आने वाले हैं। साथ ही में क्या प्लानिंग हम आपके लिए सोच रहे हैं, प्लानिंग ये है कि हम सोच रहे हैं कि आपके लिए लास्ट मोमेंट जब आपका डेट आप मुझे कमेंट करोगे, जैसे मैंने स्टार्टिंग में ही बोला कि आप मुझे डेट्स बताओ कि कौन कौन से एग्जाम कौन से डेट्स को होने वाले, कब से शुरू हो रहा है। मान लो 25 मार्च से शुरू हो रहा है, तो हम उसके 5 दिन पहले से ही आप लोग के लिए सोच रहे हैं। जैसे हमने बारहवीं के लिए लाइव कराया ना, आप लोग भी बच्चा मुझे कॉमेंट करता है, मैं देखता हूँ कभी कभी मैं टेंथ पढ़ाता हूँ, लाइव पढ़ाता हूँ, तो बच्चा आके कॉमेंट करता है कि सर ग्यारहवीं के लिए कभी लाइव लोगे। तो आज तक कभी भी JR Tutorials की हिस्ट्री में, JR College तो अभी नया चैनल, लेकिन पूरे जेआर फैमिली के हिस्ट्री के चैनल के अंदर हमने इलेवेंथ स्टैंडर्ड को लाइव रिवीजन नहीं दिया। तो मैं आपके लिए प्लान कर रहा हूं कि हम फ्री लाइव रिवीजन देंगे आपको हमारे इसी चैनल JR College के ऊपर, जो कि ये यूट्यूब चैनल जो आप अभी इस वक्त देख रहे हो जिस पे ये वीडियो जा रहा है, तो उस पर हम देने की कोशिश करेंगे। लेकिन उसके लिए मुझे आपके चैप्टर्स का रिकमेंडेशन चाहिए कि ये चैप्टर पढ़ाना है। तो आप लोग ये भी बताना कि मैं लाइव लूं कि रिकॉर्डेड लूं। कुछ बच्चे बोलते हैं रिकॉर्डेड ज्यादा मजा आता है, क्योंकि कभी भी कभी भी रात को बारह बजे देखना है, दस बजे देखना है, स्कूल से आया, कॉलेज से आया, जब मैं मर्जी देख सकता हूँ। तो रिकॉर्डेड का ज्यादा वोट आएगा तो रिकॉर्डेड बनाऊंगा, लेकिन अगर लाइव का ज्यादा वोट आया तो मैं लाइव बनाऊंगा। जितना हो सके कोशिश करूंगा लाइव बनाने की, इतना मैं गारंटी के साथ अपने एंड से मैं बोल सकता हूं। दूसरा चीज इंपॉर्टेंट, क्या आपको स्ट्रैटेजी वीडियो चाहिए? इलेवेंथ स्टैंडर्ड के साइंस के लिए अलग स्ट्रैटेजी, सब्जेक्ट वाइज स्ट्रैटेजी की इलेवेंथ स्टैंडर्ड कॉमर्स के लिए स्ट्रैटेजी, क्या आप लोग को ऐसे स्ट्रैटेजी वीडियो चाहिए? अगर चाहिए तो उसके लिए भी आप कमेंट अलग से करो, तब मुझे पता चलेगा। नहीं तो मैं ये सोचूंगा कि आप लोग को नहीं चाहिए तो मैं वीडियो नहीं बना पाऊंगा ना, तो आप लोग कमेंट करो। <coughs> एक्स्ट्रा क्या आपको चाहिए? जैसे इसके अलावा तो मैंने कई सारी चीजें प्रोवाइड की है, लेकिन इसके अलावा कोई एक्स्ट्रा चीज चाहिए, जैसे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज चाहिए और भी कुछ चाहिए, उसके लिए भी आप मुझे कमेंट कर देना। जितना कमेंट आएगा उतना आपके लिए मैं वीडियोस बनाऊंगा। बस मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूं। <coughs> क्या करना चाहता हूं कि आप जितना हो सके हमारे वीडियोस देखें, जितना हो सके आप हमारे वीडियोस देखें, उसको शेयर कीजिए। क्योंकि देखो क्या होता है कि हम यहाँ पे मेहनत करते हैं और जब हम उस मेहनत का हमें फल नहीं मिलता है तो हम कहीं ना कहीं थोड़ा सा डिमोटिवेट फील करते हैं। ये हुआ है मेरे साथ, मैंने कई सारे वीडियोस इस चैनल पे बनाया JR College पे, लेकिन क्या होता है कभी कभी वीडियो रीच नहीं होता, आप लोग देखते हो लेकिन उसको शेयर नहीं करते। तो मैं चाहता हूं कि आप लोग जितना शेयर करोगे तो लोगों के बीच में अवेयरनेस क्रिएट होगा कि JR Tutorials तो दसवीं तक का बहुत फेमस चैनल है, आपने बना दिया उसको डेढ़ मिलियन सब्सक्राइबर्स पे, ठीक है। लेकिन हमारे JR College को भी हमें उस लेवल पे जाना है ताकि मैं ग्यारहवीं और बारहवीं के लिए भी अपना योगदान दे सकूं महाराष्ट्र में, समझ रहे हो? तो ये चीज के लिए मुझे आप लोग की सहायता, आप लोग की सपोर्ट की जरूरत है। तो जितने भी बच्चे मुझे अभी देख रहे हैं ना, तो प्लीज अपने सभी दोस्तों को एक बार रिकमेंड करना कि हम इस चैनल पे बहुत सारी चीजें डाल रहे हैं, तो प्लीज एक बार वीडियो को देखे तो देखे, पूरा देखे, और पूरा देखने के बाद अपने दोस्तों को भी माउथ टू माउथ बोले कि एक बार आके JR College से पढ़ाई कर ले, शेयर कीजिए वीडियो को। तो इतना ही बोलना चाहूंगा मेरी तरफ से, all the very best and love you all three thousand. यार मैं और क्या ही बोल सकता हूं, मेरा जितना एनर्जी है मैं आपके लिए डाल रहा हूं। थोड़ा सा हेल्थ इश्यूज चल रहे हैं, गले का प्रॉब्लम चल रहा है, लेकिन फिर भी आपके लिए मैं रिकॉर्ड कर रहा हूं चीजें ताकि मैं आप लोग के लिए सही समय पे सही चीजें दे सकूं। और जहां तक लेक्चर्स की बात है, जो चीज पेंडिंग है आप लोग कमेंट करोगे कि सर ये ये चीज पेंडिंग है, मैं तुरंत बनाने की कोशिश करूंगा और आप लोग के लिए वीडियोस डालूंगा, लेक्चर्स डालूंगा। तो बस इतना ही कहना था।
प्लीज सपोर्ट करना, इसको भी हमें बहुत ऊंचाई पे लेके जाना है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। ये वीडियो उम्मीद करता हूं आपको समझ में आ गया होगा और पसंद भी आ गया होगा। तो अगर पसंद आया है, मेहनत दिख रही है, तो प्लीज लाइक करना, share करना अपने सभी दोस्तों के साथ, जितना हो सके share कर देना। और फर्स्ट टाइम आए हो चैनल पे तो फटाफट से चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, ठीक है दोस्तों। तो चलो जल्दी मिलेंगे फिर एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.